हेलो गाइज, वेलकम बैक तो मैं चैनल, वेलकम तो फिनांस मार्केट, वेलकम तो अनएधर वीडियो, दोस्तों यूको बैंक का रिजल्ट 2020 का जो रिजल्ट था मार्च कौर्टर का वो कल के दिन अनॉंस हो गया, यानि 26th of June को और आपको मैं बताना चाहूंगा कि उसके रिजल्ट का क्या स्टेटस है, और साथ-साथ में भी पता चलेगा आपको कि कल के दिन अचानक उसमें इतनी तेजी से उच्छाल देखने को कैसे मिला, क्यों मिला, तो आईए के करके जानते हैं, उससे पहले मैं आपसे दो रिक्व सबसे पहले मैं आपको इसका स्टेटस जो है शेयर करना चाहूंगा फ्राइडे की दिन का, फ्राइडे की दिन दोस्तों यह ओपन होता है 14.45 पे वहां से लो बनाता 14.35 का और हाई बनाता 16.70 का, 52 वीक लो 8.40, 52 वीक हाई है 22.40, लोर सरकित लगा था 11.20 का, अपर सरकित ल 16.70 का और आप देख सकते हैं अपर सरकित इसका हेट हो चुका है और दोस्तों फ्राइडे की दिन यह क्लोज होता है 16.15 पे यानि 2.20.2 पर या फिर 15.77 परसेंट हायर दन प्रिवियस क्लोज प्राइस, टोटल वॉल्म टेटर की बात करें तो 15.9 मिलियन है और मार्केट आप देखेंगे तो 14.41 है परसेंटेज आप डिलिवरी यानि सेक्यूरिटी वाइज डिलिवरी परसेंट की बात करें तो आपको पता होना चाहिए 50.81 परसेंट है 80 परसेंट है जो कि यह टोटल ट्रेटर वॉल्म का एक छोटा सा परसेंट है अब देख सकते हैं छोटा सा नहीं है 51 परसेंट के आस पास का लगबग है तो जो भी इसका क्लिक्रेशन करेंगे टोटल वॉल्म का 51 परसेंट वो आपको पता चलेगा उतनी क्वाइज सेक्यूरिटी वाइज डिलिवरी के लिए उठाए कही है अब मैं रिटन प्रफाइल के बात करें दोस्तों तो एक कि अंदर रिटन परसेंट जिया दोस्तों 15.36 परसेंट का एक महीने के अंदर रिटन परसेंट है 46.82 तीन महीने का आगर देखें तो 79.44 परसेंट 6 मंत का देखें तो मैईनस 50% माईनस 5 परसेंट है और वन यहर की Изचैके कर तो 6.92 परसेंट माईनस में है टेकनील बात करेंगे दोस्तों तो वेरी बुलिश है आप देख सकते हैं आप है आलाइट अब मैं बात करता हूं दोस्तों यूगो बैंक के यूगो बात करेंगे दोस्तों के बाद यूगो बैंक ने पहली बाद प्रॉफिट बूक किया है यहां पर इन दी ब्लैक का मतलब होता है कोई चीज जब प्रॉफिट में आती तो इसको बोलते हैं वो ब्लैक में हो चुकिया राइट वार्ट फोर्फोर नेट प्रॉफिट 16.78 कोर्व पॉब्लिक सेक्टर लेंडर यूको बैंक ओन फ्राइडे रिपोर्टे नेट पॉफिट फोर्फिट अदेन माच 31 मैंनली दू फॉल इन फॉल इन पया थे लोड प्रॉफिजिनिग यह प्रॉफिट जो भी हुए इन को लोड प्रॉविजिनिग और NPA के डेटा में गिरावत होने के बड़ें से हुआ है The Kolkata Headquarter Lender Had posted net loss of 1552.03 crore During January to March quarter Of 18.19 Right Fiscal Year 2018.19 Sequentially also There was a net loss of 960.17 crore In 3rd quarter of March 3rd quarter of 2019.20 Yankee December quarter Incoming मेनिंक अम्र कום मार्च अंच रिंच्ट औ 45,000 11.21 करह्त पे रुपे 4148.52 करह्त रिस्यम शहं in the rez मेरे यह डि 혼자 felाह्त आज पतनी हाण इस प्लिपाолог कर्यू करोbsी का stuff एंच्ट कर्दोपे 6 manuscript हिस्य करिया की। विस् करौ किस्सी कर्या adो दू Τ Clar,, जा 2,0199 जा during the quarter as against Rs. 2,242.58 crore in the year ago period. For the full year FF 2020, the bank trimmed on its net loss to Rs. 2,436.83 crore compared to Rs. 4,321.08 crore loss in FF 2019. Income for the year increased to Rs. 18,005.55 crore as against Rs. 15,844.14 crore. On asset front, the lender improved its gross non-performing assets to 16.77% of the gross advances as on March 31, 2020 compared to 25% in March 2019. In absolute value, bank's gross NPAs were stood at Rs. 19,281.95 crore as against Rs. 29,888.33 crore. Now you can see, non-performing assets NPAs, which we call, Rs. 19,281.95 crore as against Rs. 29,888.33 crore, the net NPA came down 5.45% from 9.72%. You can see, if you look at this percent, then you can see it in this way. Yugo Bank said that in terms of Supreme Court order and necessary guidelines issued by Reserve Bank of India, RBI, it has kept Delhi Airport Metro Express Private Limited, DAM, EPL as standard account. The bank said that it has not treated a loan amount of Rs. 194.14 crore as NPA against DAM, EPL. However, provision of Rs. 48.54 crore has been made as required. On divergence in asset classification and provisioning in terms of risk assessment report of the RBI for the year ended March 31, 2019, the bank said that there was a gap of Rs. 1217.42 crore in gross NPA reported by it, which was assessed by the RBI. that the bank of the year ended March 31, 2019, the bank of the year ended March 31, 2018, which is a gap of Rs. 2.50 crore in the last year, which has remained in the last year. The bank of India was a small number of Rs. 3.50 crore in the last year. So, the bank of India was reported by it. The bank of India had decided that there was a gap that they could do, bank was bank has made full provision against the say said the divergence this could divergence your shabdi use kya gaya it added hence can counting on divergence the bank said that it's a net loss for fiscal year 2019 widened to 5225.53 crore as against of 4321.09 crore reported earlier the non-performing loan provisioning coverage ratio coverage ratio is 85.46 percent as on 31st march 2020 as against 74.93 percent a year earlier the bank has reported two loan accounts under borrowable fraud category to the rbi in first quarter of 2021 2020 2021 and amount outstanding was 581.59 crore as of march 31st 2020 it added the accounts were already under the npa category and provision amounting to rupees 282.64 crore it held in the account as at march 31st 2020 bank has made additional provision of 74.73 crore 25 percent of remaining provision as on march 31st 2020 and the remaining amount of 224.22 crore as has been charged to reserves and deferred for adjustment in subsequent quarters ugobank a bank added ugobank is not jumped 15.39 percent at close to 16.12 apiece on bse all right so this is the end of this article and this is the end of this article and you can see that you can see what happens here is the end of this article. करोर का दोस्तों थोड़ा डेटा इधर उदर हो मैंने गलती से बोल दिया था 16.78 करोर का प्रॉफिट मैंने आपको आर्टिकल को रीड करते समय बताया था तो 16.78 करोर 17 कोर्टर के बाद इनको प्रॉफिट हुआ है तो ये एक तरीके से बहुत बड़ी ख़बर है और ओवर देजी ही देखने को मिली है लेकिन लाज्ट की दो तीन ट्रेडिकल देखने को मिला इसके बावजूद भी इसमें इतनी तेजी हल चल देखने को क्यों मिली उसके पीछे सीदा सारीजन है इसका रिज़ल्ट का जो आउटपूट है काफी अच्छा रहा 17 कोर्टर के बाद profit हुआ तो इसमें अचानक इतनी तेजी देखने को मिले और आप देख सकते हैं आपको यहां पे तेजी नजर आ रही होगी यह देख सकते हैं इतनी ज़्यादा jump suddenly jump यह देखने को मिले है वहीं पर आप से बदाना चाहूंगा एक दिन के अलावा आप जड़ा एक महीने का इसका चार्ट देखें तो यह situation है six month का अगर आप देखेंगे तो यह situation है जिसमें आपको low बनाता है high बनाता है six month के अंदर 17.95 का और low है दोस्तों आप देख सकते हैं 8.4 का six month का चार्ट है और आप देख सकते हैं अचानक एक दिन के अंदर अपने high के आसपस पहुंच चुका है तो इस तरीके से यह situation है मुझे अच्छा लगा कि आप लोगों को बताना चाहिए और आपको भी अच्छा लगा होगा कि आपको यह चीज पता चली अगर आप इसके अंदर invested है तो अच्छी बात है आप बने रहे हैं उसके अंदर और जल्दी पाजी में लॉस ना बुक करें मेरी आप से यही request रहीगी कि आप अपने लॉस को अवर्ट करें हिम्मत रखें और कंट्रोल करें अपने आपको क्योंकि बड़ा मुश्किल होता है जब panic situation create होती है उस से में कंट्रोल करना है तो दोस्तों आर्डिकल बहुत वीडियो बहुत लंबी हो रही है तो मैं चाहूँगा कहीं तक terminate करूँ आप अपना ख्याल रखें and that's it for today और राइट, ओके, बाई गाईस